मंगलाचरण से शुरू करेंगे। तीन भुवन में सार, वीतराग विज्ञानता, शिव स्वरूप शिवकार, नमः त्रियोग संहारिके। नमो अरिहंताणं, नमो सिद्धाणं, नमो आयिर्याणं, नमो उवज्झायाणं, नमो लोए सवसाहुणम। पंच परमेष्टि भगवान की जय। अगले 45 मिनट के लिए सभी प्रकार के पापों का त्याग करके सभी नौ बार नमोकार मंत्र पढ़ लें। हाँ, तो हमने कल की क्लास में पढ़ा था, है ना, आश्रव के बारे में और बंध के बारे में, है ना। आश्रव का कारण क्या-क्या बताया था, कोई बताएगा? आश्रव के क्या-क्या कारण है?
पाँच कारण थे मिथ्यात्व, अविरति, प्रमाद, कसाय और योग।
बहुत सुंदर, बहुत ही सुंदर, है ना। और ये क्या है, ये कारण क्या है? हमारे मन में उठने वाले, हमारे अंदर में उठने वाले विचार, मन वचन काय की क्रिया, है ना। इसी से हम आश्रव करते हैं, कर्म का आश्रव करते हैं, ठीक है। वो क्या है? अजीव, है ना। कर्म क्या है? पुद्गल है, और वो हमारे आत्मा के प्रदेशों से जब बंध जाते हैं उसको कहते हैं बंध। तो इन दोनों का हमें त्याग करना चाहिए। हमें ना तो आश्रव, अ, कर्म के आश्रव करने वाले विचार करने चाहिए और ना ही उनका बंद करना चाहिए। तो फिर वो कह रहे हैं कि क्या करना चाहिए फिर हमें, अगला बता दो फिर, है ना। तो क्या कहते हैं, नेक्स्ट हम देखेंगे संवर। <clears throat> यहाँ पर कह रहे हैं शमदम तेजो कर्म न आवे, सो संवर आदरिये, तपबल ते विधि झरन निर्जरा, ताहि सदा आचर्ये। तो शम दम, ये दो बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड हैं अपनी, अम, स्पिरिचुअल जर्नी में। शम मतलब कषायों का या हमारे जो अंदर उठने वाले इमोशंस हैं, राइट, उनका, उनको शांत करना, वो हो गया शम। कषायों का अभाव कह लो, या हमारे अंदर उठने वाले इमोशंस, कहीं पर भी हमारे अंदर इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा ना हो किसी चीज़ की, तो वो हो गया शम। और फिर दम, दम मतलब इंद्रियों को, इंद्रियों का दमन, दमन मतलब दबाना, इच्छाओं का दबाना। तो ये क्या है, शम और दम, तेजो कर्म ना आवे, तो उससे क्या है, कर्म नहीं आते। उस ऐसी प्रक्रिया को कि भाई जब जिस समय हमारी कषाय मंद हो, ठीक है, हमारे बहुत तेज क्रोध ना आ रहा हो, तो कुछ तो होगा ना, कर्म तो हर समय बंध रहे हैं। तो अगर हम क्रोध नहीं कर रहे हैं, हम मायन माया लोभ सभी कुछ बहुत ही माइन्यूट या बहुत ही कम लेवल पे चल रहा है हमारा, तो क्या हो रहा है कर्म की प्रक्रिया में तब? तब क्या कहते हैं, संवर आदर, ये संवर हो रहा होता है उस समय। किस चीज का संवर? तो जिन कर्मों की, जिन कर, जिन थॉट्स को करने से, तीव्रता से करने से जिस तरह के कर्म बंध रहे थे, वो कर्म तो अब नहीं बंधेंगे ना। उन कर्मों का संवर हो जाता है। वो ऐसे कर्म जो हमें तकलीफ आगे दे सकते थे, ऐसे कर्म रुक जाते हैं। जैसे कि लेट से हमने मिथ्यात्व है, लेट से, है ना, अब हम मिथ्यात्व वाले कोई भी विचार नहीं कर रहे, हमने ये ठान लिया कि हम अ, सच्चे देवशास्त्र गुरु पर विश्वास रखेंगे या सात तत्वों का श्रद्धान रखेंगे, तो अंदर के विचार भी हमारे अब वैसे ही आ रहे हैं। तो अंदर के वैसे विचार आने से क्या हुआ, हमने मिथ्यात्व का कर्म जो था उसका संवर कर दिया, उसको आने से रोक दिया। हमने अपने विचार बदल लिए, तो ब-, जो दूसरे जो खराब कर्म थे, पाप कर्म थे, उनका अंदर में आना रुक गया, आश्रव रोक दिया, तो उसको क्या कहेंगे, संवर। ठीक है ना। बोट का एग्जाम्पल याद होगा ना कि छेद में से जब पानी अंदर आ रहा था बोट में, तो वो तो था आश्रव। अब उस छेद को हमने बंद कर दिया, ठीक है, तो वो क्या हो गया, संवर। ठीक है, तो किस चीज से संवर होता है, शम और दम से। शम हो गया हमारी मंद कषाय, हमारे, अ, जो परिणाम है वो बहुत शांत रहे, उस समय हम क्या कर रहे होते हैं, संवर। और दम, जब हम इंद्रियों का दमन करते हैं, ठीक है ना, इंद्रियाँ मतलब जो बाहर की इच्छाओं को दबाते हैं, बाहर के मन को, मन भाग रहा है तो उस पे ध्यान ही नहीं दे रहे हैं, मन को क्या चाहिए उस चीज़ पे ध्यान ही नहीं दे रहे हैं, ठीक है, जाता है तो जाए, मुझे तुझसे कोई मतलब नहीं है, है ना। तो बस उसको देख रहे हैं, मन जा रहा है, ज-, देख रहे हैं, इंद्रियाँ कुछ मांग रही हैं उसको दे नहीं रहे हैं, तो वो क्या कहलाता है, दमन, है ना। तो शम और दम करने से जो कर्म नहीं आते उसको संवर कहते हैं, उसका आदर, उसको ग्रहण करना चाहिए। तो ऐसे विचार करना जिससे कि इंद्रियों का दमन हो, ठीक है ना, तो वो संवर होगा। फिर क्या कह रहे हैं, तप बल ते विधि झरन निर्जरा। तप बल, अब फर्दर हमें अगर रुके हुए पानी को बोट से निकालना है तो क्या करना चाहिए, तो उसके लिए बोला तप बल। तप बल मतलब तप की शक्ति, तप की शक्ति से विधि मतलब कर्म, झरना मतलब झड़ना या उसका खत्म हो जाना, वो क्या है, निर्जरा।
ठीक है, कर्म की निर्जरा कर ली हमने, कर्मों को अपनी आत्म प्रदेशों से दूर कर दिया। ये कब होता है? दो तरीके से हो सकता है, है ना। एक तो है कि कर्म अपना फल देकर निर्जरित हो जाए, और एक है कि हम तपस्या करें और उससे कर्म जो पह-, बाद में आने वाले थे उनको पहले ही अपनी आत्मा से अलग कर दिया, मतलब फल दिए बिना ही उन्हें अपनी आत्मा से अलग कर दिया। और वो कैसे पॉसिबल है? वो तपस्या से, तप से, है ना। तप की शक्ति से हम अपने आत्मा प्रदेशों से कर्म को दूर कर देते हैं, वो निर्जरा कहलाती है। अकाम निर्जरा, सकाम निर्जरा की बात हुई थी ना, तो एक निर्जरा तो है जो कर्म अपना फल देकर खुद से चले जाते हैं, और एक है जब कर्म अभी फल नहीं दिया लेकिन हम अपने तप से उनको अपनी आत्मा प्रदेशों से दूर कर देते हैं। तो कह रहे हैं कि वैसा आचरण करना चाहिए, ताही सदा आचरिए, ऐसा आचरण हमें सदा करना चाहिए, है ना। कौन नहीं चाहेगा ऐसा? कौन चाहता है आश्रव करना? यहाँ पर कोई भी ऐसा है जो आश्रव बंद में इंटरेस्ट रखता हो, जो मिथ्यात्व, अविरति, उन चीजों को अच्छा मानता हो, प्रमाद को अच्छा मानता हो, कषायों को अच्छा मानता हो? कोई भी नहीं है, है ना। सबको अभी बात समझ में आ गई कि ये चीजें, ये वाले जितने भी विचार हैं, भले ही मैंने अभी व्रत नहीं लिया, लेकिन एटलीस्ट ये तो कह सकते हैं कि अव्रत अच्छा नहीं है, है ना। इतनी बात तो हमें समझ में आ गई कि हमने भले ही व्रत नहीं लिए हैं, लेकिन हमें ये बात समझ में आ गई कि अव्रती होना अच्छी बात नहीं है। तो जैसे ही मौका मिलेगा हम व्रती हो जाएंगे, ठीक है। ऐसे ही प्रमाद जहां तक बन सके अपने को प्रमाद नहीं करना, प्रमाद हमारी आत्मा का शत्रु है। और करना क्या फिर? शम और दम। जब भी कषाय आ भी रही हो, तीव्र क्रोध का उदय हो भी रहा हो, तो क्या देखना कि नहीं नहीं ये मेरे लिए अच्छा नहीं है। कषाय करना क्या है? आश्रव का पार्ट है, और कषाय को कम करना संवर का पार्ट है। तो कषाय मतलब जैसे क्रोध हो रहा है, राइट, क्रोध बहुत तेजी से आ रहा है, तो क्या करना है ऐसे में कि नहीं क्रोध मेरे लिए अच्छा नहीं है, ये मेरे नए कर्म का बंद करेगा, आश्रव करेगा। मुझे क्या करना है, अपने इस क्रोध को, इस कषाय को कम करना है, ठीक है। ये न केन प्रकारेण, अब आपको देखना है कि कैसे उसको कम करें, उस पे वर्क करना है, ठीक है ना। तो कषायों का अभाव कैसे करना, वो बात नहीं बताई यहाँ पर। यहाँ पर क्या कह रहे हैं, कषाय के अभाव से कर्म का संवर हो जाता है, बस इतना ही बताया। तो वो अपने को एफर्ट लगाना है कि कैसे ना कैसे कषायों को मंद रखना।
वो ज्ञान से भी पॉसिबल है, है ना? वो नियम व्रत आदि से भी पॉसिबल है। अगर हम नियम ले लें कि मुझे आ, किसी का भी मन दुखता है मेरे क्रोध करने से, तो मुझे क्रोध नहीं करना, कुछ भी हो जाए, चाहे मैं उसको रूम को मुझे छोड़कर जाना पड़े, चाहे मुझे पानी पी लेना पड़े, चाहे मुझे गिनती करनी पड़े, चाहे कोई भी कारण बने, मुझे क्रोध नहीं करना है, राइट? तो ये हो जाएगा शम। और दम हो गया इंद्रिय और मन को दमन करना, उनकी बात न सुनना। फिर तप बल करो, तप मतलब तप ऐसा बोलते हैं कि तत्वार सूत्र की एक सूत्र जी में बताया कि तपसा निर्जरा है ना, तप से निर्जरा होती है और इच्छाओं का रोकना वो तप है। रियल जो है तप वो इच्छा का रोकना है, इच्छा निरोध तपा, ठीक है ना। तो तप की परिभाषा दे दी, इच्छाओं का रोकना। तो तप इसीलिए व्रत करने से तप हो जाता है। क्यों? जैसे किसी ने आ, पंखे का छोड़ कर दिया, राइट, नियम ले लिया कि भाई हम पंखा नहीं चलाएंगे लाइफ लॉन्ग। अभी जब कितनी भी गर्मी होगी ना, तो उसको पंखे की ना तो याद आएगी और ना ही उसको पंखे की ज़रूरत महसूस होगी, क्योंकि उसने नियम ले लिया। तो अब उसने क्या किया, पहले होता था कि थोड़ी देर गर्मी लगी तो ऐसा मन करता था कि काश पंखा चल जाए, ठीक है ना, इच्छा हो जाती थी। अभी उसने क्या किया, इच्छा का निरोध कर दिया, अब अंदर से इच्छा ही नहीं हो रही है। आप लोगों ने फील भी किया होगा उपवास के दिन में, अगर डिसाइड कर ले कि आज पूरे दिन नहीं खाना, तो उतना याद नहीं आएगा कि हाँ कुछ खाना था इस टाइम पे, है ना। तो वो क्या कहलाएगा, तप कहलाएगा, ठीक है ना। और तप की शक्ति से क्या होता है, जो सत्ता में बंधे हुए कर्म हैं आत्म प्रदेशों के साथ, वो झड़ जाते हैं, उनकी शक्ति कमजोर हो जाती है तप से, और वो आत्मा का साथ छोड़ देते हैं, ठीक है। ये कल देखा था। शम दम तेजो कर्म ना आवे सो संवर आदरिये, तप बल ते विधि झरन निर्जरा ताहि सदा आचरिये। कषायों के अभाव और इंद्रिय की विजय से कर्मों का नहीं आना संवर तत्व है, ठीक है ना। शम और दम, इन दोनों से कर्मों का नहीं आना उस वह संवर कहलाता है, उस संवर को ग्रहण करना चाहिए। और क्या कह दिया, तप की शक्ति से कर्म का एक देश खिर जाना निर्जरा है। एक देश मतलब कि ऐसा तो है नहीं कि हम तप करें और आत्मा से सारे के सारे कर्म हमारे दूर हो जाएं, राइट। तो थोड़े जितने थोड़े बहुत जैसा हमने तप किया उसी हिसाब से आत्मा प्रदेशों से कर्म झड़ जाते हैं। तो इसलिए एक देश मतलब पार्शल, पार्शियल दूर हो रहे हैं, है ना? ऐसा नहीं कह सकते कि सारे के सारे कर्म चले जाएँगे। उस निर्जरा को सदा आचरना चाहिए, आचरण में लाना चाहिए। इसीलिए Jain धर्म कह लीजिए श्रमण संस्कृति है, है ना? उन्हें पता है कि तपस्या से ही कर्म से छुटकारा पाया जा सकता है, है ना? तो श्रम जरूरी है, तपस्या जरूरी है। इसलिए ये मार्ग जो है ना, ये भोग विलासिता का मार्ग नहीं है। अगर कोई चाहे कि हमें खूब पैसा मिल जाए तो उसको स्पिरिचुअलिटी के इस पाथ पर बिल्कुल भी चलने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस पाथ पे पैसा वगैरह सब कुछ मिलेगा, ठीक है ना, सारे पुण्य मिलेंगे, लेकिन चाहने से नहीं, अपने आप एज अ बाय डिफॉल्ट जो उसका सब प्रोडक्ट होता है ना, जैसे कि धान है तो धान का छिलका तो निकलेगा ही निकलेगा, भूसी, है ना? तो जिस तरह से भूसी का होना जरूरी है, वो अपने आप मिलता ही है, ऐसा ही तपस्या करने से पैसा और वैभव और पुण्य सब मिलेगा, लेकिन इच्छा किसकी रखनी? धान की रखनी। तो ये सब चीजें तो अपने आप मिलनी ही है। तो ये मार्ग किन के लिए है? जिनका फोकस सिर्फ कर्म की निर्जरा पर है, है ना? और कर्म की निर्जरा कैसे होगी? इच्छाओं का त्याग करने से, इच्छाओं का निरोध करने से। समझ में आ रही है सबको?
हाँ, लेकिन
आपकी आवाज चली गई रीटा जी।
सॉरी, व्रत और नियम जो हम लेते हैं वो हमें अ, निदान के साथ नहीं करना है ना?
नो वरीज। जी। निदान के साथ तो बिल्कुल भी नहीं करना है कि अ, ऐसा नहीं, निदान एक्चुअली जो वर्ड है ना वो मेनली मुनि लोग के लिए बना है।
हाँ।
उनके अंदर ये निदान नाम की शल्य नहीं होनी चाहिए कि मुझे कुछ मिल जाए, ठीक है, मैं इसलिए तपस्या कर रहा हूँ मुझे कुछ मिल जाए। एक गृहस्थ के केस में अगर तकलीफ आती है तो हम उसके लिए जैसे शांति करने के लिए कई बार हम बोलते हैं ना शांति धारा में तकलीफ दूर हो जाए हमारी, इसके लिए हम ये शांति धारा कर रहे हैं या शांति विधान कर रहे हैं, है ना? तो वो चीज़ जो है ना वो निदान में नहीं आती, तकलीफ दूर करने की अपेक्षा है ना उसमें। निदान में क्या होगा? विषयों की इच्छा कि मेरा कल को बड़ा मकान बन जाए, राइट, या मेरी जॉब में प्रमोशन हो जाए, इसके लिए तप नहीं करना कि मैं सोलह उपवास कर लूं और मेरा ये प्रमोशन हो जाएगा, है ना, वैसा नहीं।
या
हम्म
थैंक यू.
हम्म।
भविष्य की आकांक्षा नहीं करना।
हाँ, अभी मतलब इतना पावरफुल है ये तपस्या का प्रोसेस कि जो चाहते हैं, क्योंकि बता दिया ना क्लियरली कि जो जैसे जीवन में हम जो चाहते हैं और वो मिलना ना मिलना हमारे साता और असाता कर्म के उदय से होता है, राइट। अगर हमें जॉब में प्रमोशन चाहिए तो वो हमारी अगर साता का उदय है तो मिलेगा और असाता का उदय है तो नहीं मिलेगा।
तो वो तो हमारे पाप पुण्य पे आधारित हो गया ना। हमारा कहीं पर भी वो सोलह उपवास करने से नहीं होगा ये काम। उपवास अगर हम मन से करें, ठीक है, हमने बिना किसी इच्छा के वो सोलह उपवास करे, उससे जो पुण्य मिला, अब हमारी जो भी इच्छा है वो एनीवे पूरी होगी। क्यों? क्योंकि हमारी साता का उदय हो गया, क्योंकि हमने पुण्य बांधा था, आज वो पुण्य उदय में आ रहा है। तो हम जब पुण्य में उदय में आ रहा है तो हम जो चाहते हैं वो पूरा होगा, ठीक है ना। मांगने से वो पूरा नहीं हो रहा है, वो पूरा कैसे हो रहा है? हमने क्योंकि तपस्या करी थी, तपस्या से पुण्य इकट्ठा हुआ और पुण्य से साता वेदनीय जब हमारी उदय में आई तो हमारे हिसाब से कार्य होने लगा। तो अल्टीमेटली कहने में व्यवहार में आ जाएगा कि हमने उपवास रखे थे इसलिए कार्य हो गया, लेकिन कार्य किससे हो रहा है? हमारे उस उपवास से जो पुण्य मिला उससे कार्य हो रहा है, ठीक है ना। तो धर्म की प्रभावना के लिए भले ही हम कह दें कि भाई उपवास से हमारा कार्य हो गया, लेकिन अंदर में ये क्लैरिटी रहनी चाहिए कि ये उपवास से नहीं हुआ, हमारे पुण्य से हुआ है, हमारे तप से हुआ है, है ना। जी सपना जी।
एक एक देश किया।
हाँ, एक देश है पार्शियल, थोड़े कर्म जब झड़ जाते हैं, एक देश, एक देश मतलब पार्शियल।
हम्म।
अच्छा।
हम्म। सपना जी आपने हाथ रेज किया?
तो हाँ तो अम, जैसे अभी हम बात करें ना निदान के हमें नहीं बांधना चाहिए ठीक है?
हम्म।
तो अगर हम जैसे अब हम एक साइड तो हम हम ये बात करते हैं कि हमें छोटे छोटे से नियम पालने चाहिए वो नियम ही हमारे आगे जाकर बड़े बनते हैं राइट?
हम्म। हम्म।
तो जब अ, अगर फॉर एग्जाम्पल अगर हम अपने बच्चों की बात करें तो अगर हम अपने बच्चों को बोलेंगे कि अ, अगर तुम णमोकार मंत्र डेली पढ़ो तो तुम्हारा ये काम पूरा होगा तो इस बहाने से वो पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं राइट?
हम्म। हम्म।
तो इसका मतलब उन्हें उसका पुण्य नहीं मिलेगा?
नहीं, पुण्य तो मिलेगा पढ़ने का, ठीक है ना। उनका काम होगा नहीं होगा ये आप उस आप उस पे डिपेंड नहीं कर सकते, ठीक है ना। उस पुण्य, वो जो पुण्य इकट्ठा होगा जरूरी नहीं है कोई उसका रिजल्ट उन्हें हाथों हाथ मिल जाए। अब उनके किसी पिछले कर्म का अगर अच्छा पुण्य का रिजल्ट आ रहा होगा तो उनका काम बन जाएगा। तब आप कह सकते हैं कि देखो मैंने कहा था ना नमोकार मंत्र पढ़ा इसलिए हुआ। समझ रहे हैं आप? हम उसको उस कोइंसिडेंस को कंबाइन कर रहे हैं प्रभावना के लिए, क्योंकि किस कर्म के उदय से वो कार्य हुआ ये हम नहीं जानते, ठीक है ना।
हम्म। हम्म।
तो हमने बच्चों को जो बोला वो प्रभावना का हमारे अंदर में था कि इनको इंटरेस्ट अगर जाग जाए इस चीज से तो कल को वो इस चीज में लग जाएंगे, कल को तकलीफ आएगी तो वो लग जाएंगे।
हम्म। हम्म।
धीरे धीरे उन्हें फिर समझाइए भी कि पुण्य तो जरूर बंधेगा, ठीक है ना।
हम्म।
तो आपको पेशेंस रखनी है, आपको इसका रिजल्ट जरूर मिलेगा। ये ही रिजल्ट मिल जाए जरूरी नहीं है, इसके अलावा और भी बड़ा रिजल्ट मिल सकता है, ठीक है ना। कि आपका एक बार पढ़ा हुआ नमोकार मंत्र भी वेस्ट नहीं जाता।
ठीक है ना?
मतलब मतलब अ, लालच नहीं होना चाहिए किसी चीज का मन में, राइट?
लालच नहीं करना और काम कैसे हो रहे हैं? पुण्य से हो रहे हैं। आपने कभी पिछला कोई पुण्य बांधा होगा, इस वजह से आपका ये कार्य आज हो गया। आज हम पढ़ेंगे नमोकार मंत्र तो वो हमारे आगे चल के काम आएगा।
हम्म।
ठीक है ना? और कभी टाइम नहीं है, शॉर्टेज है टाइम की, समझाने का टाइम नहीं है, तो कह सकते हैं कि ठीक है आप ये पढ़ोगे तो आपका काम जरूर होगा। जैसे बोलते हैं ना एग्जाम से पहले ये वाला मंत्र पढ़ के जाना, है ना, दिमाग अच्छा चलेगा, है ना?
हम्म।
हाँ, नौकार मंत्र गिन के जाओ तो अच्छा पेपर हो जाएगा।
हाँ, हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल, है ना?
<laughs> हाँ, बचपन में से सिखाया जाता था ना।
तो इसमें क्या है, इसमें इंटरेस्ट क्या है? इसमें इंटरेस्ट है कि ताकि क्या होता है, अगर हमें ये पता हो कि कोई शक्ति हमारे साथ है, कोई श्रद्धान हमने कहीं पर करके रखा है, तो वो बंदा जो है, जो भी एग्जाम देने वाला है, वो
हाँ, पावर शक्ति बढ़ जाती है।
हम्म।
पैनिक नहीं हो पाता। ठीक है ना?
दैट्स ट्रू, या।
सब कुछ याद तो किया है, लेकिन पैनिक में भूल जाएँगे।
हम्म।
लेकिन अगर मंत्र पे विश्वास है, तो मंत्र पे विश्वास रहता है, तो ये लगता है कि नहीं हम कुछ भूल ही नहीं सकते।
वही positive थिंकिंग आ जाती है ना।
मेहनत खुद ने करी है, लेकिन क्रेडिट किसको दे देते हैं फिर? मंत्र को, कि मंत्र की वजह से मेरा आज अच्छा एग्जाम हो गया, जबकि मेहनत खुद ने करी है, ठीक है ना?
हम्म।
लेकिन क्योंकि हर एक पर्सन में इतना स्ट्रांग विल पावर नहीं रहता, अपने ऊपर विश्वास नहीं रहता, तो मंत्र के ऊपर विश्वास करना इजी हो जाता है। लेकिन क्या इसका ये मतलब है कि मंत्र वेस्ट हो गया? मंत्र वेस्ट नहीं हुआ, मंत्र के ऊपर श्रद्धान रखने से आपने पुण्य बांधा, ठीक है ना?
फिर चाहे वो मन में फीलिंग्स कोई सी भी हो, राइट?
हाँ, मंत्र बांध, मंत्र पढ़ने मात्र से आपने पुण्य तो बांधा ही है, वो आज नहीं तो कल आपको उदय में आके फल देगा।
हम्म। पुण्य तो बांधा, लेकिन अंदर हमारी जो भावना थी,
जब जी।
हम्म।
लेकिन जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर हम अ, बोलें कि भाई चलो आज हम इक्कीस माला करेंगे या हम इक्कीस दिन तक भक्तामर का पाठ करेंगे, या अगर हमारी जॉब लग जाती है, तो मन में लालच तो है हमारा, ठीक है, लेकिन जब हम वो इक्कीस दिन का भक्तामर का पाठ डेली पढ़ रहे हैं तो उसका पुण्य तो लगेगा ना।
हाँ, हाँ। हाँ, बिल्कुल लगेगा, बिल्कुल लगेगा, लेकिन वही बात है कि उसकी देखो, अगर आपको श्रद्धान है कि भक्तामर जी पढ़ने से मेरे काम एनीवे हो जाते हैं, तो उसको इस
वो आगे कभी भी आ सकता है उसका पुण्य, उसी से हमारे जरूरी नहीं है।
हम्म।
बात से क्यों जोड़ना कि मेरा काम होगा तो मैं पढ़ूं, है ना? अगर आप इसको बिना किसी उसके पढ़ते तो भी आपका काम ऐसा ही होता, लेकिन तब आपका पुण्य ज्यादा गाढ़ा कैटेगरी का जुड़ता, ठीक है?
हम्म।
पुण्य अभी भी मिलेगा कि आप भक्तामर जी पढ़ रहे हैं, लेकिन अभी क्या है, ये काम होगा तो करूँगी, राइट? उसमें क्या है, थोड़ा संदेह दिखता है, राइट?
हम्म।
तो अगर आप बिना संदेह के करेंगी कि नहीं भक्तामर जी में शक्ति है, मुझे तो काम होगा ही होगा, तब आप जब भक्तामर जी पढ़ेंगी तो वो अपने आप वर्क करेगा और ज्यादा गाढ़ा पुण्य बंधेगा और उससे आपके काम हो जाएँगे।
हम्म। ओके।
हम्म।
Thank you.
और भी कोई पूछा था ना? हाँ, हाँ, सुन
हाँ चाबी मैं पूछ रही थी ये लालच हो जाता है क्या आलंबन हो जाता है?
जी। अम, ये लालच होगा कि नहीं, ये देखिए लालच तो नहीं कहलाएगा क्योंकि अपन गृहस्थ हैं जैसे, और हमें लेट से जॉब की ज़रूरत है या जॉब में हमें अगर हमें प्रमोशन नहीं मिल रहा है बहुत देर से और हम उसके बिना काम में हमारा मन नहीं लग रहा है, है ना? तो मन लगाने के लिए अगर हम उसमें आलंबन ले रहे हैं इसका, मंत्र का, कि ठीक है अभी मुझे इसका सहारा लेना है, तो वो आलंबन कहलाएगा, ठीक है ना?
अच्छा।
हाँ, तो वो लालच
तो विश्वास बना रहेगा अपना कि होएगा जरूर काम, अभी नहीं हुआ तो कभी तो होएगा ही।
हाँ, हाँ, बस ये है कि पुण्य थोड़ी अ, कम कैटेगरी का बंधेगा, लेकिन पुण्य जरूर बंधेगा। और कार्य जो होता है वो पाप और पुण्य से होता है। ये क्लैरिटी अपने अंदर में रखिएगा कि काम जो होता है वो पाप पुण्य से होता है, ना कि हमारी, अम, जो हम कह देते हैं बातें उनसे, ताकि हम कभी भटके नहीं, कभी मिथ्यात्व में ना जाएं, ठीक है ना? नहीं तो लगेगा कि फलाने का तो काम वो फलाने ने तावीज दे दिया था उससे हो गया। समझ रहे हैं आप? अगर क्लैरिटी नहीं रही तो, तो वो मिथ्यात्व में जाने के चांसेस हैं। इसलिए ये समझिएगा।
है वो
हम्म।
ब्राइब कहा जाता है।
ब्राइब, अ, ब्राइब तो नहीं कहेंगे इसे। ब्राइब किसको देंगे? अपने आप को ही नुकसान पहुंचा रहे हैं।
नहीं नहीं, बच्चे लोग को बात करेंगे तब
अ, नहीं समझा आंटी, एक बार दोबारा बताइए।
कि ये ये करो तो ये होगा,
हाँ,
तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि उसको दिमाग में ऐसा ये ये बैठ गई ये
बच्चों के मन में आप ये कह रहे हैं कि बच्चों को ऐसा कह के काम करवाना कि ये करोगे तो तुम्हारा ये काम हो जाएगा।
हाँ, वो वो एक लालच भी है और एक आलम्बन भी है।
हाँ, अभी अभी यही, यही क्वेश्चन।
तो उसके ऊपर उसके अपने पाँव के ऊपर खड़े होने दो।
हाँ, लेकिन जब बच्चा छोटा है, जब उसे नहीं नॉलेज है, राइट, स्टार्टिंग एबीसी पढ़ रहा है, तो उस समय आलंबन, हम कितनी बार ऐसा नहीं होता एबीसी लिखानी है तो बच्चे का हाथ पकड़ के चलाते हैं, है ना? तो ये उसी तरह का आलंबन है एक तरह से कि तुम ये पढ़ोगे तो तुम्हारा काम होगा, अपना उसका इंटरेस्ट बनाने के लिए पहले, ठीक है? जब उसे इंटरेस्ट आने लगे तब उसे truth भी बताओ कि ये जो काम हुआ है ये तुम्हारी पन-, पुण्य से हुआ है, तुमने जो शांति रखी थी ना उस समय, बहुत ज्यादा काम नहीं करी।
हम्म। थोड़ा बड़ा हो गया तो ये भी बोल सकते, थोड़ा बड़ा होएगा तो ये भी बहुत बात बता सकते हैं।
हाँ, तो थोड़ा बड़ा, यस यस, थोड़ा सा उसकी प्रैक्टिस में आ जाए, जब आपको लगे कि उसको इस पे विश्वास आने लगा है, तब उसको बताइए कि ये जो काम होता है ऐसे होता है, ऐसे पाप और पुण्य हमारी लाइफ में काम करते हैं, ठीक है?
हम्म, हम्म,
जो हम मंत्र पढ़ते हैं उससे पुण्य बनता है और उससे काम होता है हमारा,
ठीक।
ठीक है। हम्म।
तो हमने देख लिया था कि मिथ्यात्व आदि ही आत्मा के दुख का कारण है, पर पदार्थ नहीं, ठीक है ना। तो अब हमें ये अपने आप में अंदर में क्लैरिटी रखनी है कि कोई भी दूसरा पर्सन हमारे दुख का कारण नहीं है, ठीक है। हमारी लाइफ में अगर कोई संबंध बना है तो उसका कारण हम खुद हैं, हमने खुद उनको अपनी लाइफ में इनवाइट किया है। क्योंकि जो आज हम भुगत रहे हैं, जो आज हम किसी के साथ कहते हैं ना कई बार रिलेशनशिप अच्छा नहीं बन रहा है, तो हमने कुछ पीछे किया होगा जिसकी वजह से आज ऐसा पर्सन हमारी लाइफ में है, ठीक है। तो इसमें सिर्फ सीख लेना, समझना, ध्यान से देखना कि हमने ऐसा क्या कर्म किया होगा जो आज ये पर्सन हमारी लाइफ में है, और उसमें अपने आप में पेशेंस रखना, कर्म का जस्टिस देखना उसमें, और फिर आगे ऐसा कभी कर्म हम ना बांधे, ऐसे अपने परिणाम रखना, ठीक है। तो अब मिथ्यात्वादि बा-, अभा-, अ, भावों का हमें अभाव करना चाहिए। संवर देख लिया था कि आत्मा के जिन परिणामों के निमित्त से नवीन कर्म आना रुकते हैं, उन परिणामों को भाव संवर कहते हैं। वे परिणाम कौन से हैं? शम और दम रूप परिणाम, जो हमारे अंदर में भाव आते हैं वो संवर है ना। और तद अनुसार नवीन कर्मों का आना स्वयं रुक जाता है, वो द्रव्य संवर। तो ये भाव संवर, द्रव्य संवर, भाव मतलब परिणाम और द्रव्य मतलब एक्चुअल कर्म वर्गणाओं का आना, ठीक है। तो शम क्या है? कषाय का अभाव, और दम क्या है? इंद्रिय और मन को जीतना।
हम्म।
हम्म। निर्जरा फिर हमने देखा था, आत्मा के जिन परिणामों के निमित्त से बंधे हुए कर्म एक देश खिरते हैं, उन परिणामों को भाव निर्जरा कहते हैं। तो हर जगह आप कहीं भी देखेंगे, आश्रव हो रहा है तो परिणामों से हो रहा है, निर्जरा हो रही है तो परिणामों से हो रही है। तो परिणाम मैटर्स अ लॉट। समझ में आया? मन वचन काय की क्रिया, तो मन का होना, मन में उन थॉट्स का आना भी मैटर बहुत करता है। वो एक अलग बात है, कई बार किसी किसी को बहुत नेगेटिव ख्याल आ जाते हैं, किसी का बहुत खराब समय होता है, उदय में हो, तो बैठे बिठाए उसको बस नेगेटिव ख्याल आ रहे हैं, बच्चों को लेकर, किसी फ्रेंड को लेकर, बस खराब ख्याल आ रहे हैं। तो ये क्या कहलाता है? कषाय का तीव्र उदय। जब अपने कंट्रोल में फीलिंग रहता ना कि भाई हमारे कंट्रोल में ही नहीं आ रहे हमारे विचार, वो क्या है? हमारे उस समय तीव्र कषाय का उदय चल रहा है। तो अब क्या करें? तीव्र कषाय का उदय चल रहा है तो क्या करें? कषाय क्या करती है? आश्रव करती है नए कर्म का, है ना। और हमें क्या करना है? पुरुषार्थ किस चीज का करना है? शम का, है ना। शम, कषायों का मंद करना।
तो इस टाइम आ भी रही है ना, तो उसको इग्नोर करने की कोशिश करना कि ये मेरा नेचर नहीं है, ये बस हो रहा है मेरे किसी पुराने कर्म के उदय से, मेरे हाथ में नहीं है, अच्छी बात याद ही नहीं आ रही है, है ना। इस तरह के विचार करके अपने परिणामों को कम करना, शांत करने की कोशिश करना, ठीक है। तो जो परिणाम, जिन परिणामों से निर्जरा हो वो भाव निर्जरा, और कर्मों का एक देश आत्म प्रदेशों से छूट जाना द्रव्य निर्जरा। तप किसे कहते हैं? तप है इच्छाओं का निरोध। इच्छाएँ, इच्छाओं का निरोध का क्या मतलब? इच्छाएँ ही ना आना, ठीक है ना। अंदर में इच्छाएँ ही ना आना, पैदा ही नहीं होना तप है। आत्मा के अवलंबन के बल से इच्छाओं का रुकना तप है। अब बताएँगे मोक्ष का लक्षण और फिर व्यवहार सम्यक्त्व का लक्षण। तो हमारे कितने तत्व हमने डिस्कस कर लिए? सात तत्वों में से जीव कर लिया, अजीव कर लिया, आश्रव, बंध, संवर, निर्जरा, है ना। छह तत्व हमने डिसाइड कर लिए। रह गया कौन सा? लास्ट, मोक्ष, है ना। मोक्ष का लक्षण क्या है और फिर बताएँगे व्यवहार सम्यक्त्व का लक्षण क्या है। तो मोक्ष का लक्षण क्या है? सकल कर्म ते रहित अवस्था, सो शिव थिर सुखकारी, यह विधि जो सरधा तत्वन की, सो समकित व्यवहारी। तो यहाँ पर क्या कह रहे हैं? सकल कर्म ते, सभी कर्म, सकल मतलब समस्त, कर्म ते कर्मों से रहित अवस्था, सभी कर्मों से रहित अवस्था ही सो शिव थिर सुखकारी। शिव मतलब शांत, बिल्कुल मोक्ष, स्थिर, स्थिर होना, और सुखकारी सुख को देने वाली है, ठीक है ना। सकल कर्म से रहित अवस्था ही मोक्ष में स्थिर करने वाली है और सुख देने वाली है। यह विधि जो श्रद्धा तत्वन की, यह विधि मतलब इस प्रकार जो तत्व, तत्व की श्रद्धा है, श्रद्धा मतलब श्रद्धान है, श्रद्धान है, सो समकित व्यवहारी, वह समकित व्यवहारी है मतलब सम्यक व्यवहार करने वाला है, सम्यक दृष्टि है। तो किन सारे इन सातों तत्वों का क्लियर हो गया ना, समझ में आ गया, तो हम अपने आप को, जिनको भी समझ में आ गया वो अपने आप को समकित व्यवहारी कह सकते हैं। सोचिए कितनी बड़ी अचीवमेंट हो गई ना, अपने ही पुरुषार्थ से हमने कितनी बड़ी चीज अचीव कर ली कि हम आज कह सकते हैं कि हाँ हमारे अंदर सम्यक दर्शन है। लेकिन वो तब होगा जब हमारे अंदर मिथ्यात्व नहीं होगा।
ठीक है ना? मिथ्यात्व का बिल्कुल त्याग करना है और बाकी सारी चीजें जो हैं वो समझकर छोड़ते जाना है।
ये चारू जी, समकित व्यवहारी में फिर से जरा
हाँ जी। हाँ, सो समकित व्यवहारी, समकित मतलब सम्यक, ठीक है ना?
हाँ।
समकित और व्यवहार मतलब व्यवहार करने वाला। व्यवहार से बताया था ना, समकित मतलब सम्यक दर्शन और व्यवहार से सम्यक दर्शन कहलाता है, क्योंकि क्या है, निश्चय सम्यक दर्शन एक चीज होती है, ठीक है ना, और व्यवहार सम्यक दर्शन एक चीज होती है।
हाँ।
तो हम क्या पढ़ रहे हैं अभी?
हम्म,
हम व्यवहार सम्यक दर्शन पढ़ रहे हैं, ठीक है।
अच्छा।
व्यवहार सम्यक दर्शन निश्चय सम्यक दर्शन का कारण है, ठीक है। अब निश्चय सम्यक दर्शन अगर याद हो तो क्या है, हमारी आत्मा में जो, अम, रियल में श्रद्धान, लाइक आत्मा को आत्मा रूप देख पाना, वो निश्चय सम्यक दर्शन,
हम्म।
ठीक है। और उस तक पहुंचने के लिए जब व्यवहार में लाया जाएगा, जैसे कि सात तत्वों का दृढ़ श्रद्धान या फिर देवशास्त्र गुरु का दृढ़ श्रद्धान, सच्चे देवशास्त्र गुरु का दृढ़ श्रद्धान, तो ये कौन कहलाएगा?
हम्म।
व्यवहार सम्यक दर्शन,
हम्म।
ठीक है। डे टू डे की लाइफ में तो हमें व्यवहार में ही रहना है ना, इसलिए व्यवहार कारण है निश्चय का।
तो व्यवहार को हम समझना चाहिए, नहीं समझ,
निश्चय मतलब सच्चा। हम्म,
व्यवहार को रखना चाहिए, नहीं स- रखना चाहिए।
हाँ बिल्कुल रखना चाहिए, क्योंकि देखिए हम मुनि तो हो गए, हो नहीं गए हैं। मुनि में भी बहुत ऊंचे लेवल के जो मुनि जो सिर्फ ध्यान में ही लगे रहते हैं, है ना।
हम्म।
हमें सारे व्यवहार करने हैं, तो अब व्यवहार कैसा करना, राइट, उसके बारे में बता दिया कि सात तत्वों का श्रद्धान करना व्यवहार में और देवशास्त्र गुरु पर दृढ़ श्रद्धान करना, ठीक है।
हम्म।
ऐसा व्यवहार होना चाहिए हमारा, ठीक है। फिर तब आकर अगर कोई कह दे, जो कल रीटा जी ने भी एग्जाम्पल लिया था कि कल को आकर कोई कह दे कि 24 नहीं 25 तीर्थंकर होते हैं, तो हम एकदम से कहें कि नहीं नहीं बिल्कुल गलत बात है ये, हम इसको नहीं मानते, क्योंकि हमारे शास्त्र में तो 24 ही बताए हैं, ठीक है।
हम्म।
तो इस तरह का जो व्यवहार है हमारा, वो कहाँ से आ गया? वो हमारे शास्त्र पर दृढ़ श्रद्धान से आया, ठीक है ना। तो हमारे शा-, व्यवहार में दिखना चाहिए कि हमें वाकई में देवशास्त्र गुरु पर दृढ़ श्रद्धान है, ठीक है। कहीं से भी हम मिथ्यात्व को अच्छा ना कहें, ये हमारे व्यवहार में दिखना चाहिए।
पर चारू जी, मिथ्यात्व कितने प्रकार से होता है?
हाँ जी। मिथ्यात्व बताया था इसमें 5 प्रकार से, है ना। एकांत, विनय, संशय और अज्ञान और एक और, हाँ
विपरीत। विपरीत।
विपरीत।
विपरीत, है ना। हाँ, बहुत सुंदर।
लास्ट क्या बोला?
विपरीत।
विपरीत, एकांत, विनय, संशय और अज्ञान।
5 प्रकार का मिथ्यात्व होता है।
कोई कहे आगम के अनुसार कोई बात ना कहे शास्त्र के अनुसार, तो वो क्या कहलाएगा? विपरीत। कि हमें नहीं मानना इस बात को क्योंकि आगम में ऐसा नहीं लिखा, तो वो विपरीत हो गया, है ना।
हम्म।
कोई आकर कह दे, अप-, आगम से विपरीत बात कह दे, तो वो विपरीत मिथ्यात्व हो गया।
अच्छा।
ठीक है, हमें उसे नहीं मानना। ठीक है, कोई आकर कह दे कि ये बात बस ऐसे ही ठीक है, दूसरे इसका कोई पहलू नहीं है, तो वो भी हमें नहीं मानना कि हमने पढ़ा है हर वस्तु का अनेक तरीके होते हैं, राइट। एक बात को कहने के अनेक तरीके हैं, तो हम एक ही बात पे कैसे मान लें, राइट। हर अपेक्षा को लगा के देखना, तो वो एकांत मिथ्यात्व आ जाएगा। ठीक है, अगर हम कहेंगे कि एक ही तरीके से बात सत्य है तो फिर हम मिथ्यात्वी कहलाएंगे। ठीक है,
हम्म हम्म।
इसी तरह से बाकी के तीन भी मानना। विनय मतलब कुदेव, कुगुरु और कुशास्त्र की विनय करना, अंदर में कहीं ना कहीं उन्हें अच्छा मानना। तो अगर अंदर में, बाहर से तो तुम कह रहे हो कि नहीं नहीं हम नहीं मानते, हम तो नहीं करते कुछ भी, लेकिन पता चल रहा है कि अंदर ही अंदर सोलह उपवास करे हुए हैं सोमवार के, राइट। शिव जी के, शिव जी के व्रत रखे हुए हैं, राइट, अंदर ही अंदर, पता नहीं रहा है किसी को, लेकिन अंदर ही अंदर, तो वो क्या कहलाएगा?
दृढ़
अब विनय मिथ्यात्व।
विनय मिथ्या अच्छा।
हम्म, इसी तरह अज्ञान और, अम, कौन सा था एक,
संशय।
संशय।
संशय, है ना, कि कहीं पर भी हमें डाउट नहीं रखना, हाँ, शंका नहीं रखना कि ये वाकई में हमारा कल्याण हो भी पाएगा कि नहीं, इस तरह का संशय नहीं रखना।
संशय। शंका करना।
शास्त्र में कहा है तो होगा, ठीक है ना। और अज्ञान जिसमें कि हमें, अम, पता ही नहीं है, हमने ना कोशिश करी जानने की, तो हमारा वो व्यवहार भी ठीक नहीं है, है ना। हमें अपना पुरुषार्थ नॉलेज गेन करने में लगाना चाहिए कि हमारे शास्त्र कहते क्या हैं, राइट। नहीं तो हम बिल्कुल बेवकूफ बन जाएंगे ना। कोई आकर कहेगा कि पच्चीस तीर्थंकर होते हैं और हम कहेंगे हाँ होते हैं, राइट, तो फिर हमारा नुकसान हो जाएगा उसमें। तो इसलिए उस अज्ञान को दूर करना, अज्ञान को ज्ञान मान लेना कि हमें तो सब आता है, तो वो अज्ञान मिथ्यात्व हो जाएगा। ठीक है, पांचों मिथ्यात्व समझ में आए?
हम्म।
और अज्ञानता के वजह से I know somebody who had done अट्ठाई का व्रत किया था।
हम्म, अच्छा,
पारणा के दिन बताया कि मुझे तो हर रोज जो रेस्टोरेंट में वो खाना खाने के लिए जाते थे वही याद आता था उनको। एक एक साइड पे उपवास किए आठ दिन के और एक साइड पे उनको वो रेस्टोरेंट ही याद आती थी।
हाँ, हाँ। राइट, राइट, राइट।
तो you know that and and कई बच्चे भी होते हैं अभी you know हमारे हमारे समाज में भी है यहाँ पे।
हाँ। हाँ।
Not, I'm not talking particularly about one panth or the other, but कई बच्चे यंग यंग बच्चे होते हैं ना, वो भी अ- अट्ठाई का तप करते हैं, आठ उपवास करते हैं, बट उनको पूरे पूरा शायद समझ में पूरे पूरा ज्ञान नहीं होता है कि किसके लिए ये तप करना है।
हाँ, हाँ। हाँ। जी। हाँ। करेक्ट, करेक्ट। किस लिए कर रहे हैं ये नहीं जानने की वजह से फिर वो यस अपना ही नुकसान कर लेते हैं।
हाँ।
हम्म।
तो फिर वो तो मिथ्या तो तप हो गया ना कि नहीं?
हाँ, हाँ, मिथ्यात्व की कैटेगरी उस केस में इतना नहीं बन पाएगा, लाइक उनको जितना पुण्य मिलना था वो नहीं मिलेगा।
हाँ।
ठीक है ना, उन्होंने एटलीस्ट कोशिश करी कि मैं व्रत करूं। जैसे अपने बच्चे हैं, अगर हम वो कहते हैं कि हम उपवास करेंगे, राइट, और उस दिन वो मंदिर नहीं जा रहे हैं पूजा करने, राइट, तो हम क्या करेंगे, चलो उपवास तो कर रहे हैं, तो इस तरह से थोड़ा प्रमोट करने के लिए चलो कैसे भी कर तो रहे हैं।
हम्म। हम्म, या
अगर उन्होंने रेस्टोरेंट में जाके खा लिया होता तब कह सकते थे कि हाँ ये मिथ्यात्व है, बोलने में तो व्रत करे हुए हैं और जाके खा रहे हैं, लेकिन
हम्म, हम्म,
नहीं चारू जी, अ, छोटे बच्चे जब करते हैं एकासन उपवास, उनको तो वो आदत हो जाती है और उनको पता भी चलता है कि Jain धर्म में ऐसे उपवास करते हैं।
उन्होंने सिर्फ सोचा मन में। हाँ जी। हाँ, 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 हाँ।
तो इसलिए बच्चों को तो कर, बच्चों तो बच्चों को तो हम करवाते ही है, बराबर, क्योंकि हम भी छोटे थे तब से करते हैं ना सभी कुछ, तभी अभी जाके समझ में आता है हमें।
हाँ, हम्म। हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, हाँ, सही है।
मीन्स या
हाँ, पहले पहले तो अपन शौक शौक में करते हैं, फिर अपने आप तब करना आ जाता है।
या
अपने आप आ जाता है, हाँ, हाँ। तो मुझे, मुझे जो लगता है इसमें अगर उनका मन उधर जा रहा है रेस्टोरेंट की तरफ तो इट्स ओके, मतलब अभी इतना मन स्ट्रांग नहीं है, अभी इतना उनका इंटरेस्ट नहीं है इस तरफ, है ना।
हम्म।
तो लेकिन मिथ्यात्व तब होगा जब उन्हें लगेगा कि ये जो मैं अठाइयाँ रख रहा हूँ ना उससे मुझे कुछ फायदा होने वाला है, लौकिक फायदे के लिए कर रहे हैं, तब हाँ, तब गड़बड़ हो सकती है, राइट।
हम्म, हम्म, हम्म।
तब समझ के नहीं कर रहे हैं, अज्ञान मिथ्यात्व आ जाएगा तब। तब उन्होंने क्या बना दिया इसे, Jain धर्म को भी, कि बस इसमें तो इच्छा करो, तप करो इन चीजों से और काम हो जाता है। जबकि Jain धर्म लिटरली ये तभी बोला ना, हाँ, तो सभी सात तत्वों का श्रद्धान नहीं होगा तो उसे मोक्ष में श्रद्धान ही नहीं होगा, राइट, कि हम अपनी आत्मा के कल्याण के लिए सब चीजें कर रहे हैं, तप भी कर रहे हैं तो आत्मा के कल्याण के लिए कर रहे हैं।
या हमारी
तो ये चीजों से अपना ही नुकसान फिर वो कर लेता है।
कभी कभी तो इन बच्चों को सात तत्वों का ज्ञान भी नहीं होता है। फॉर एग्जाम्पल हमारे यहाँ फॉरेन एक्सचेंज,
बिल्कुल नहीं होता है।
बच्चों को हो भी नहीं सकता इतनी जल्दी से। अपन अब अपन सीख रहे हैं, वो तो वो तो छोटे बच्चे हैं।
नहीं, हम तो छोटे बच्चों को बोलते हैं ना कि उपवास एकासन करो आपको मोक्ष मिलेगा, पुण्य मिलेगा, ये बात तो अच्छी एक्चुअली बच्चों को पता रहती है।
हाँ।
हाँ, हाँ, हाँ। रीटा जी आप कुछ कह रहे थे, बात पूरी कीजिए।
हाँ, मैं वो बोल रही थी कि यहाँ पे फॉरेन एक्सचेंज स्टूडेंट इंडिया से आते हैं, हमारे Jain बच्चे आते हैं, they are they are like 18 to 22 years old के लड़के लड़की आती हैं, तो मैं एजुकेशन के में हूँ ना तो मैं हम उनके साथ मीटिंग करते हैं तो वो लोग बोलते हैं कि हाँ मैंने तो है ना आठ उपवास किए थे क्यों?
अच्छा। ओके। हम्म।
मुझे दादा दादी को मुझे प्लीज करना था इसीलिए मैंने उपवास किए।
हाँ, हाँ, हाँ। हाँ।
तो, तो you know तो आई मीन उनका अंडरस्टैंडिंग ही कुछ अलग है।
अंडरस्टैंडिंग नहीं है। हाँ, हाँ, हाँ।
हाँ दैट्स
हाँ, the only good thing in Rita ji इसमें ये है कि उन्हें उपवास के बारे में तो पता है, भले ही दादा-दादी को खुश करने के लिए किया।
हाँ।
वो एटलीस्ट बेटर देन जो मिलियंस ऑफ kids हैं जिन्हें उपवास के नाम का ही नहीं पता।
हाँ।
राइट? तो इसलिए और फिर क्या है कि ऐसे बच्चों को ना थोड़ा सा फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग कर दिया जाए तो वो समझ जाते हैं, है ना?
हाँ। या that is that is
हाँ, तो I am taking like teenagers ChahDhala class also.
हाँ।
ठीक है, तो उसमें जो उनको नॉलेज आ रही है, आप विश्वास नहीं करेंगे, इतनी गजब का उनकी अंडरस्टैंडिंग बैठ रही है कि I am really happy to see कि ये बच्चे अगर सही से सिखाया जाए तो ये सीख जाते हैं,
हम्म, हाँ।
है ना? बस बात है कि उनको जो उनके दिमाग में लॉजिकली बात समझ में आनी चाहिए,
या हाँ।
है ना?
उनका दिमाग अपने ज्यादा शार्प है एक्चुअली में, वो लोग सब चीज याद रख सकते हैं।
हाँ, शार्प है, लेकिन उनका लॉजिक भी फिर शार्प हो गया ना, तो दे डोंट अंडरस्टैंड।
हाँ शार्प है, वो याद रख लेते हैं समझ के। हाँ समझ के याद करते हैं अपन, सिर्फ अभी याद रहेगा, अपन थोड़ा भूल जाएँगे।
यस। हाँ, तो कि हम क्यों कर रहे हैं उपवास, है ना?
या
हाँ।
हम्म।
और यहाँ के बच्चे तो वैसे भी माता पिता ने बोल दिया कर लिया ऐसा कभी नहीं होगा।
हाँ, नहीं होता है ना, फिर वो अगर कर रहे हैं
उनको समझ में आएगा तब करेंगे वो।
सही बात है।
हाँ ओके।
अम, अ, चारू जी, अगर अ, अ, अगर जैसे अ, कोई अ, अपना बच्चा या अपनी बेटी या व्रत रखती है और व्रत के टाइम अगर वो पीरियड से हो जाती है तो फिर वो व्रत छोड़ देना चाहिए क्या?
चलिए, हाँ। हाँ, ऐसा तो नहीं है, छोड़ना के नहीं है, लेकिन हाँ बस मंदिर नहीं जा सकते, पूजा पाठ नहीं कर सकते, लेकिन मन में तो जो भी
तो फिर उस व्रत का व्रत का करने का ठीक रहता है?
हाँ।
हाँ वो तो करते हैं, फल आधा मिलेगा, करते तो सभी हैं, छोड़ते थोड़ी है उसको व्रत को।
ओके।
हाँ, यहाँ पर ऐसा सुना नहीं है कि उसको उसको छोड़ दिया जाता है।
हाँ नहीं, क्योंकि हम लोग तो जैसे आम्बिल करते, मैंने देखा लोग करने आते हैं, वो अलग बैठ जाते हैं पर करते हैं,
हाँ। अच्छा।
बट अगर जैसे अ, मैं अगर और अगर जैसे कभी आहार मतलब जैसे फॉर एग्जांपल अगर अम, हमने मैंने अपनी बेटी को कराया फॉर एग्जांपल और अगर वो पीरियड से जाती है तो फिर उसको हम अम, एक अगर एक आसन करवाएँ या कुछ भी कराएँ
अलग टेबल पे बैठ जाते हैं।
हम्म।
तो फिर वो करवा सकते हैं ऐसे?
हाँ, मतलब मुझे तो ऐसा नहीं लगता इसमें कुछ।
करवा सकते हैं अपन, बाकी वो कुछ नहीं बोल सकती, मुँह से जोर से नहीं बोल सकती,
हाँ। हाँ, वो अपने आप से नहीं, उनका काउंट तो होगा।
अच्छा।
धर्म नहीं कर सकती, जैसे अपन समाई कर रहे हैं, माला फेर रहे हैं, वो सब वो नहीं कर सकती ना उसके बाद।
हाँ।
हम्म
मन में जो भी कर
हाँ मन में कर सकती है, जोर से कुछ नहीं बोल सकती।
हाँ।
हम्म ओके।
ठीक है, तो हमने देख लिया आंटी, क्लियर हो गया समकित व्यवहारी?
हाँ हाँ।
ओके, ठीक है, तो फिर क्या कहते हैं यहाँ पर, हालांकि हम अगली क्लास में समझेंगे। देव जिनेन्द्र गुरु परिग्रह बिन धर्म दयायुत सारो, येहु मान समकित को कारण अष्ट अंगजुत धारो। तो अब आगे चल के जो प्रकरण चलेगा वो सम्यक दर्शन का चलेगा और बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रकरण है ये। क्यों? क्योंकि सम्यक दर्शन हमारे मोक्ष मार्ग की पहली सीढ़ी है। जितना अच्छे से हम उसको समझेंगे उतने ही अच्छे से हमारे विचार बन पाएंगे टुवर्ड्स Jainism और टुवर्ड्स हमारे साधर्मी, कि हमें व्यवहार कैसा कर, करना। इसलिए बहुत इंटरेस्टिंग हमारा ये टॉपिक अब नेक्स्ट शुरू होने वाला है, जिसमें हम आठ मदों के बारे में पढ़ेंगे और अनायतनों के बारे में और बहुत सारी इंफॉर्मेशन कि सम्यक दर्शन दृष्टि के मन स्थिति क्या होती है, ठीक है, उसके विचार कैसे होते हैं, उसकी सोच कैसी होती है और क्यों होती है। ठीक है, तो इसको बहुत इंटरेस्ट के साथ सुनेंगे। तो अम, अभी स्टार्ट नहीं करते क्योंकि ये बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, मुझे बहुत पसंद आया था जब मैंने पहली बार सुना था इसको। तो सम्यक दर्शन के बारे में जानकर पता चला कि कितना लॉजिकल है, और यही कारण है कि ये सारी बातें शास्त्र में लिखी हैं क्योंकि किसी ने इनको फॉलो किया, उनकी लाइफ में ये दिखता चला गया, experience होता चला गया, तो उन्होंने अपने एक्सपीरियंसेस को लिखा, ठीक है ना। तो वो चीज़ हमारे लिए आज भले ही हम शास्त्र कह देते हैं, लेकिन किसी के experience से आ रहा है जिसने कि सत्य बोलने का नियम लिया था, राइट। उसने कहीं पर भी अपने मान की वजह से कि मैंने जो लिख दिया वो ही फॉलो करना है, चाहे वो ठीक हो चाहे ना हो, ऐसा नहीं। जिन आचार्यों ने ये लिखा बताया, उनका महाव्रत था, सत्य का नियम था। सोचिए आप, आप एक दिन का सत्य का नियम लेके देखिए किसी दिन, आपके मन से जो बात निकलेगी आप कहेंगे कि आज के डेट में मैं जो बात कह रहा हूँ, राइट, आप किसी के बुरे के लिए कुछ नहीं कह पाएंगे क्योंकि आप सत्य को फॉलो कर रहे हैं, ठीक है ना। तो अगर आप महाव्रतों को किसी एक एक दिन भी फॉलो करके देखिएगा, आपकी पर्सनालिटी कैसी रहती है। और वो आचार्य जिन्होंने महाव्रत को लाइफ लॉन्ग फॉलो किया है ना, इयर्स ऑफ इयर्स की उनकी तपस्या, तो उनको कभी अंदर से ये नहीं आएगा कि मैं अपने मान के लिए लिखूं, राइट, कि मेरा धर्म अच्छा है बस मैं इसलिए लिखूं। उन्होंने इन चीज़ों को experience किया इसलिए लिखा। आज हमारा, हमारा भाग्य है इतना अच्छा कि हमें वो सारी चीज़ें पढ़ के, हालांकि हम पढ़ रहे हैं, नॉलेज से हमें समझ में आ पा रही हैं, ठीक है ना। और आप खुद ही भी experience कर रहे होंगे कि कितना डिफरेंस आप लोग की लाइफ में, आपको नॉलेज में, जानकारी में डिफरेंस फील हो रहा है, ना पता होने से और पता होने के बाद। और धर्म बिल्कुल भी फिर ना ये लॉजिक, ये शास्त्र की बातें डिफिकल्ट नहीं लगती, बहुत इजी लगती हैं।
हम्म।
है ना? जब हम
और और आप है ना तो जल्दी से पूछ लेते।
अच्छा। <laughs> हाँ, जल्दी से पूछ के बता सकते हैं। हम्म, सही।
विचार नहीं करते हैं कि हम सोचने का नहीं होता है, जल्दी से आचार्य जी को पूछ लो।
हाँ, ठीक है, अच्छी बात है, पूछना चाहिए। हम्म, रुक्मणी जी आपने हाथ रेज किया।
हाँ चारू, मैंने सोचा इससे पहले कि बंद हो जाए तो मुझे एक चीज पूछनी थी, इससे कनेक्शन नहीं है।
अच्छा।
एक बार तुमने कर्म भूमि में षट कर्मों का बताया था, काफी पहले की बात है कि कहाँ आया था मुझे इतना ध्यान नहीं।
अच्छा। अ, आदिनाथ भगवान के समय का है, षटकर्म उन्होंने ही बताए थे, ऋषभ देव भगवान ने।
तो वो षटकर्म क्या हुए, जैसे कर्म भूमि षटकर्म क्या हुए षटकर्म?
हाँ, क्या होता है ना, देखिए, जब आदिनाथ भगवान थे ना, तब तीसरा काल चल रहा था। तीसरा काल क्या होता है, जहाँ पेड़ रहते कल्प वृक्ष, तो लोग क्या करते हैं, पेड़ों, भूख लगी पेड़ों से मांग लिया, कपड़े चाहिए पेड़ों से मांग लिया, घर चाहिए पेड़ों से मांग लिया।
अच्छा।
उन्हें कुछ करना नहीं आता था।
हाँ हाँ।
अब जब उन्हें कुछ करना नहीं आता था और काल परिवर्तन होने को था, तो सब कल्प वृक्षों की, अ, शक्ति जाती रही।
अच्छा।
अब लोग क्या थे, परेशान होने लगे, जब वृक्षों से चीजें नहीं मिल रही हैं तो क्या करेंगे, है ना, भूखे मरने लगे।
अच्छा। हम्म।
तब फिर ऋषभ देव जी ने देखकर सब, अ, काल की परिस्थिति को देखकर षटकर्म मतलब असी मसी कृषि, है ना, शिल्प वाणिज्य, तो ये सब का ज्ञान दिया कि तुम्हें अब क्या करना होगा, कर्म भूमि शुरू हो रही है तो कर्म करो, कर्म करो, है ना।
हाँ, अस्सी मस्सी कृषि। ओके। हाँ ठीक है ठीक है, हाँ याद आ गया। ठीक ठीक है।
हम्म।
ठीक है, थैंक यू।
श्योर।
मेरे को थोड़ा सा आज मैं कहीं पढ़ रही थी तो।